नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है RJD खेमे से। खबर ये आ रही है कि तमिलनाडु के पूर्व DGP हैं, जहानाबाद से ताल्लुक रखते हैं, वो जल्द ही RJD का दामन थामने वाले हैं। कौन है वो शख्स, हम विस्तार से आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। लेकिन सबसे पहले ये बता दें कि वो शख्स जो हैं वो भूमिहार जाति से आते हैं, जहानाबाद मूल से मूल रूप से ताल्लुक़ रखते हैं और तमिलनाडु के पूर्व DGP रह चुके हैं और महज अब कुछ दिन बाद RJD का दामन थामने वाले हैं। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए वरिष्ठ पत्रकार कौशलेंद्र प्रियदर्शी हैं, पूर्व DGP, bihar के रहने वाले, bihar के जहानाबाद के रहने वाले, तमिलनाडु में DGP रहे और भूमिहार जाति से आते हैं, भूमिहार समाज से आते हैं, RJD का दामन थाम रहे, इसको आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, हम बता दें कि वो जहानाबाद से उनका ताल्लुकात ज़रूर है, लेकिन वो धमौल के रहने वाले हैं। वो patna ज़िले में आता है, धनरुआ के पास गांव है और वो पूर्व उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आईपीएस हैं। भूमिहारों का बड़ा नाम है, सामाजिक कार्य करते रहे, इधर भी वो लगातार सामाजिक कार्यकर्ता के तौर भी दिखते रहे, एक आईपीएस रहते हुए गांव-गांव में जाना, लोगों के बीच सामग्री वितरण करना और बातचीत में जैसा लगा हमें कि तेजस्वी और लालू प्रसाद यादव से उनकी डील फाइनल हो चुकी है।
डील फाइनल हो गई।
हाँ।
स्क्रीन पर जो तस्वीरें देख रहे हैं, देखिए किस तरीके से गाड़ी से उतरते हुए मालाओं से लदे हुए हैं, लोग जो हैं वो स्वागत कर रहे हैं। पूर्व DGP हैं, लेकिन इस तरीके से स्वागत जो है ना वो सिर्फ बड़े नेताओं का होता है, यानी कि
देवांशु इकतीस मार्च को ही रिटायर किए हैं वो।
हाँ।
इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को रिटायर किए हैं। पूर्व DGP हैं, चार साल उन्होंने गृह मंत्रालय में भी अपना समय दिया है। नाइनटीन नाइन्टी वन बैच के आईपीएस हैं और भूमिहारों का एक बड़ा नाम है। आप समझिए, देखिए खास करके भूमिहारों में राष्ट्रीय जनता दल और Tejashwi yadav जब से कमान उन्होंने संभाला है तब एक्सपेंड करना चाहते हैं पार्टी को, और लगातार वो कह रहे हैं कि ये ए टू जेड की पार्टी है, लगातार ये कह रहे हैं। तो आखिर ये कैसे साबित होगा? तो एक भूमिहारों का बड़ा नाम, भूमिहारों का बड़ा चेहरा जो राष्ट्रीय जनता दल के साथ होने जा रहा है, बहुत मतलब करीब करीब बात फाइनल है। तो ए टू जेड का जो समीकरण है, इससे ये एक बड़ी बात सामने आ रही है कि एक बड़ा चेहरा, पढ़ा लिखा, आईपीएस, पूर्व DGP, तो एक बड़ी बात होने जा रही है राष्ट्रीय जनता दल के लिए और इसका एक दूसरे तरीके का संदेश भी समाज में जाएगा, राजनीतिक स्तर पे जाएगा।
हम्म। हम्म। Karuna Sagar नाम है, तमिलनाडु के पूर्व DGP रहे हैं और जानकारी देखिए 31 मार्च को यानी कि बीते महीने ही वो रिटायर करते हैं अपने पद से, उसके बाद bihar लौटते हैं, ग्रामीणों द्वारा स्वागत होता है और अब उनकी मुलाकात जो है हमारे सोर्सेस कह रहे हैं कि लालू और तेजस्वी से हो गई है। बस अब वक्त का ऐलान कर दिया जाएगा जिस दिन जो है वो Karuna Sagar जो हैं वो RJD ज्वाइन करेंगे। ए टू जेड की पार्टी भले ही Tejashwi yadav कहते रहे हों, लेकिन उनका vote bank A to Z तो है नहीं और खासकर जिस समाज से आईपीएस या कहें कि पूर्व DGP आते हैं उस समाज का वोट बैंक तेजस्वी को कभी मिलता रहा नहीं है और हल्का फुल्का मिलता रहा उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है। तो क्या उनके आने से खासकर जिस इलाके से वो ताल्लुक़ रखते हैं क्या असर पड़ेगा, क्या इम्पैक्ट पड़ने की संभावना?
देखिए, आप इधर आप आप इधर देखिए कि जिस तरीके से ललन सिंह लगातार Tejashwi yadav का पक्ष रख रहे हैं। आप दो लोगों को देखिए, एमएलसी चुनाव में खड़ा किया गया तीन लोगों को और तीन लोग जीत करके आए राष्ट्रीय जनता दल से, चाहे कार्तिक मास्टर हों, अजय सिंह हों या सौरभ हों, तो ये तीन लोग जीत करके भी आए। तो एक बनाने की अवधारणा बनाने की कोशिश है कि इस जाति और जमात के लोग हमसे अलग नहीं हैं।
हम्म। हाँ, नहीं, यानी कि नया परसेप्शन सेट करने की कोशिश Tejashwi yadav।
तो हाँ, नया चूंकि रा, राजनीति अवधारणा का खेल है और Karuna Sagar के आने के बाद से एक परसेप्शन और बदलेगा, चूंकि वो जहानाबाद और अरवल में काफ़ी सामाजिक कार्य करते रहे हैं, तो सीधी बात है कि जैसे ही वो राष्ट्रीय जनता दल का दामन थामेंगे तो जो एक परसेप्शन बना हुआ है लोगों के अंदर वो टूट आगे आने वाले दिनों में टूटेगा।
हम्म। हम्म।
क्योंकि कभी किसी चीज़ की शुरुआत होती है, जब वे सक्रिय होते हैं तब वे चीज़ें पटरी पे आती हैं।
टूटेगा, बदलेगा। हम्म।
तो संभवतः यही होने वाला है कि राष्ट्रीय जनता दल के में जब से तेजस्वी ने, मैं बार बार कह रहा हूँ, कमान संभाला है, उनकी नज़र है ऐसे लोगों पर, खास करके भूमिहार जातियों में, चूंकि राजपूत का एक्सेप्टेंस रहा है, राजपूत लालू के साथ भी रहे हैं, लेकिन अब भूमिहारों को अपने पाले में लेने की कोशिश है।
हम्म। हम्म, हम्म।
24 का लोकसभा चुनाव है और तमाम तरह के तिकड़म अपनाए जा रहे हैं, उस बीच भूमिहारों का एक बड़ा चेहरा और पूर्व DGP Karuna Sagar का आना Tejashwi yadav के लिए वरदान साबित हो सकता है।
Tejashwi yadav के लिए वरदान साबित हो सकता है पूर्व DGP का RJD में शामिल होना। बहरहाल इस वीडियो को एंड कर रहे हैं, जब ज्वाइनिंग होगी Karuna Sagar की RJD में तब हमारी विशेष नज़र रहेगी इस खबर पर। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News4Nation।